एक मेसेज जाता है आपकी जिंदगी में, कि जिंदगी में आपकी बर्निंग डिजायर जब होती है, तो प्रकर्ती के नियम भी फेल हो जाते हैं। एक घोड़ों की रेश थी, अलग-अलग पंचायतों से घोड़े बुलवाए गए, एक पंचायत में घोड़ा नहीं था, तो पंचायत ने कहा, भाई साब अपने गाउं की जद का सवाल है, उन्होंने बोला क्या किया जाए, कि घोड़ा नहीं है, घदे को तयार करो। अब उन्होंने पूरे गाउं ने धूंड़ा, घदो में अड़कंप मच गया, और हम मरवा दिया रहे गोड़ों में बेजेंगे, गदो में हड़कंप मच गया, गदो में अड़कंप मच गया, लेकिन फिर भी जो हृस्ट-फृस्ट था ना घदा, थोड़ा सा गोड़े लगने वाला, उसको लिया, उसको लेके कि भाई, तू कर सकता हूँ, कर सकता है, तू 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 कर, अब इतने पंप बरते हैं, तो कुछ तो फरक पड़ता है कि नहीं पड़ता है, गदे ने बोला, मैं जाएगा, मैं जाएगा रेस में जाएगा पंचाइद की इजट के लिए पूरा लूट जाएगा लेकिन मैं जाएगा ओके सरपंस तयार सारी टीन तयार और घदे को लाके खड़ा कर दिया रेसिंग की लाइन पे और घदा बिलकुल रेडी लेट में देखा घोडे अरब बार मर गेरे विशिल बजने के 5 सेकंड पहले वो हुआ जिसने प्रकरती के नियमी बदल दी विशिल बजने के 5 सेकंड पहले गाउं के सरपंच ने गदे की पोछ उठा के आदा किलो मिर्ची डाल दी आदा किलो मिर्ची डाल दी और आप कह रहे हो कि रेस का रिजल्ट क्या हुआ रहे रि रुकाई में, पांच छे रेस ओर हो गई छे मेने में, वो रुकाई में, क्यों, जिसके आग लग रही होती है ना, आग, वो नहीं रुक सकता, एक गधाबी गोडों को हरा सकता है, जब दिजायर अपनी तडब पे होती है, इस कहानी का मेसेज ये है, अगर जिंदगी में थोड़ा होले होले, अब थोड़ा सा आँच देना चालू करो, उसको खवा देना चालू करो,